Welcome students, class Gastropoda के थर्ड लेक्चर में आज हम कुछ टॉपिक डिस्कस करेंगे। फर्स्ट है नर्वस सिस्टम। जो प्रिमिटिव गैस्ट्रोपोड्स हैं उनका जो नर्वस सिस्टम था वो मुश्तमिल था छः गैंग्लिया पर। गैंग्लिया हम कहते हैं न्यूरॉन्स की सेल बॉडी, ये बहुत सारी न्यूरॉन्स की जो सेल बॉडी होती है उन्हें गैंग्लिया कहा जाता है। सो जो नर्वस सिस्टम था वो छः गैंग्लिया पर मुश्तमिल था, यानी तीन पेयर थे गैंग्लिया के। वो जो तीन पेयर थे गैंग्लिया के वो एक दूसरे से जुड़े हुए थे, यानी ये जो जैसे तीन पेयर्स थे ये एक दूसरे से कनेक्टेड थे, एक दूसरे से जुड़े हुए थे। कैसे जुड़े हुए, जिस चीज़ से जुड़े हुए थे उस चीज़ को हम कहते थे नर्व कॉर्ड। सो छः गैंग्लिया हैं यानी तीन पेयर हैं और एक दूसरे से कनेक्टेड हैं थ्रू अ नर्व कॉर्ड। अब ये तीन पेयर कहाँ पे प्रेजेंट्स हैं? तो ये जो छः गैंग्लिया हैं यानी तीन पेयर हैं वे प्रेजेंट होते हैं। एक होता है हेड रीजन पे, यानी ये इस तरह से इनका एक गैस्ट्रोपोड्स का कुछ स्ट्रक्चर होता है। एक होता है हेड रीजन में प्रेजेंट होता है, ये इनका हेड यानी ये एंटीना है इनके, ये हेड रीजन है। ये जो इनका ये वाला रीजन है ये फुट रीजन है, और ये जो ऊपर वाला इनका रीजन है ये जो है इनका शेल यानी विजरल मैस, जहाँ पर इन बॉडी के सारे जो है वो ऑर्गन्स वगैरह प्रेजेंट्स हैं। एक हेड रीजन पे प्रेजेंट है, एक फुट रीजन पे प्रेजेंट है और एक जो है इनके विजरल मैस में प्रेजेंट है। सो तीन पेयर्स हैं, एक हेड, एक फुट और एक विजरल मैस में। जो टॉर्जन जब हुई, टॉर्जन से क्या हुआ, टॉर्जन हम कहते हैं ट्विस्टिंग ऑफ बॉडी, यानी इनके बॉडी के जो कुछ ऑर्गन्स हैं उनकी ट्विस्टिंग हुई जिसे टॉर्जन कहा जाता है। सो टॉर्जन में क्या हुआ, टॉर्जन से ये जो नर्व है जिसने इन गैंग्लियाज को कनेक्ट किया हुआ है, जो एक हेड रीजन पे है, एक एक फुट रीजन पे है और एक विजरल मैस पे है, इन कनेक्ट करने वाली नर्व जो कार्ड है इस नर्व कार्ड में क्या हुई, ट्विस्टिंग हो गई, यानी ये थोड़ी ट्विस्ट हो गई, थोड़ी टेढ़ी हो गई। जब एवोल्यूशन हुई गैस्ट्रोपोड के नर्वस सिस्टम में तो एवोल्यूशन से क्या हुआ, ये जो ट्विस्ट की गई नर्व थी, ये ट्विस्ट की गई नर्व थी, ये अनट्विस्ट हो गई। एवोल्यूशन से ये जो नर्व कार्ड है जिसने गैंग्लिया को कनेक्ट किया हुआ है, ये नर्व कार्ड अनट्विस्ट हो गई। इसकी अनट्विस्टिंग से ये फ़ायदा हुआ कि जो नर्वस टिश्यूज़ हैं वो कंसंट्रेट होना शुरू हो गए। इन नर्व टिश्यू हैं उनकी एक जगह पे कंसंट्रेशन हुई और उनकी कंसंट्रेशन से एक लार्ज गैंग्लिया वजूद में आया ख़ास तौर पे इनके हेड रीजन पे, यानी इनके जो हेड रीजन है ये यहाँ पर एक लार्ज गैंग्लिया, यानी जो न्यूरॉन नर्व न्यूरॉन से जो बॉडी है यानी गैंग्लिया है, जो नर्वस टिश्यूज़ हैं, ये ये कंसनट्रेट होना शुरू हो गए, ये कंसंट इनकी कंसनट्रेशन हुई और एक लार्ज गैंग्लिया जो है वो वजूद में आया हेड रीजन पे, जिसे सेरिब्रल गैंग्लिया कहा जाता है, यानी जो act as a brain. Next है सेंस आर्गन। तो ये ये जो है Class Gastropoda, इनके पास well developed sense organ presents हैं। यहाँ कुछ सेंस आर्गन्स हैं। फर्स्ट है आईज। तो आईज जो हैं इनके प्रेजेंट होती हैं at the end of tentacles. ये जो है इनके टेंटिकल्स हैं, ये लंबे लंबे से स्ट्रक्चर हैं, ये इनके टेंटिकल्स हैं। तो ये इनके एंड टेंटिकल्स के एंड पे इनकी आईज जो हैं वो प्रेजेंट होती हैं। इनकी जो आई है ये एक सादा पिट हो सकती है फोटो रिसेप्टर सेल्स की, या इस पे लेंस और कॉर्निया भी मौजूद हो सकते हैं। स्टेटोसिस्ट, फर्स्ट है आई, जो कि एक simple pit of photo receptors भी हो सकती है, या इसमें लेंस और कॉर्निया भी मौजूद हो सकते हैं। स्टेटोसिस्ट जो है इनके फुट रीजन में ये सेंस आर्गन प्रेजेंट होता है। ऑस्फ्रेडिया, ऑस्फ्रेडिया जो है ये कीमियो रिसेप्टर है, यानी केमिकल्स को डिटेक्ट करना इसका काम है। ये प्रेजेंट होता है in interior wall of mantle cavity, यानी ये इसकी मेंटल कैविटी है, तो ये इसका इंटीरियर वॉल, ये ये मेंटल कैविटी है, ये जो सुराख हमें नज़र आ रहा है, तो ये जो सुराख हमें नज़र आ रहा है ये इसकी मेंटल कैविटी है, और ये जो रीजन है ये इसका इंटीरियर वॉल है। तो यहाँ पर ये सेंस आर्गन, यानी ये इसके अंदरूनी साइड पे, इसके इंटीरियर रीजन पे ऑस्फ्रेडिया जो है प्रेजेंट होता है। ऑस्फ्रेडिया जो है प्रेजेंट होता है in the interior wall of mantle cavity. इसका काम होता है केमिकल्स को डिटेक्ट करना, क्योंकि वाटर जो है यहाँ से एंटर होता है, मेंटल कैविटी से क्या होता है, वाटर एंटर होता है। उसके अलावा हवा जो है, सो वाटर और हवा या हवा जो है जब यहाँ से एंटर होती है तो वाटर के अंदर जो केमिकल्स होते हैं, ऑस्फ्रेडिया का काम होता है उन केमिकल्स को डिटेक्ट करना, उनकी डिटेक्शन में इसका रोल होता है। जो प्रीडेटरी गैस्ट्रोपोड्स हैं उनमें गैस्ट्रोपो ऑस्फ्रेडिया जो है इसका काम होता है प्रे को डिटेक्ट करना। Excretory system, जो प्रिमिटिव गैस्ट्रोपोड्स हैं इनके पास दो नेफ्रीडिया प्रेजेंट थे, लेकिन जो गैस्ट्रोपोड्स हैं उनके पास सिर्फ एक नेफ्रीडिया है। इनमें राइट नेफ्रीडिया जो है वो लॉस्ट है, ये खो चुके हैं राइट नेफ्रीडिया को ड्यू टू कॉइलिंग, क्योंकि इनके शेल में क्या हुई, कॉइलिंग हुई, तो कॉइलिंग से इनका जो एक नेफ्रीडिया है वो एबसेंट है, इनके पास सिर्फ एक ही नेफ्रीडिया प्रेजेंट है। नेफ्रीडिया के स्ट्रक्चर की बात करें तो नेफ्रीडियम जो है ये एक सैक लाइक स्ट्रक्चर है।
नेफ्रीडियम जो है ये सैक लाइक है, एक सैक की तरह का है और ये वजूद होता है इसकी बॉडी की वॉल की फोल्डिंग से। ये जो सैक है, इस ये जो सैक है ये फोल्डेड होती है, यानी इस तरह से ये स्ट्रक्चर होता है फोल्डेड, इस तरह से ये स्ट्रक्चर होता है, फोल्डेड स्ट्रक्चर होता है। ये इसकी जिस नीचे से यूरेटर है। सो इस तरह से क्या होता है, ये फोल्डेड स्ट्रक्चर होता है। एक हमें सैक, एक थैली नुमा स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है जिसे हम कह रहे हैं कि नेफ्रिडिया जो है ये सैक है और ये फोल्डेड वाल है। जो सैक, ये जो सैक है ये कनेक्टेड होती है पेरिकार्डियल कैविटी, पेरिकार्डियल कैविटी यानी दिल के साथ ये जो है सैक ये कनेक्टेड होती है, जुड़ी हुई होती है। एक्सक्रीटरी वेस्ट, एक्सक्रीटरी वेस्ट की फॉर्मेशन कैसी होती है? सो, जो एक्सक्रीटरी वेस्ट है वो बनता है fluid filtered and secreted into coelom from the blood. जो फ्लूइड होता है उसको फिल्टर किया जाता है, फिल्टर करने के बाद उसको बॉडी सिलोम में सिक्रीट कर दिया जाता है। जब बॉडी सिलोम में फ्लूइड को सिक्रीट कर दिया जाता है, सिलोम में जब फ्लूइड को सिक्रीट कर दिया जाता है तो नेफ्रिडिया का काम होता है वहाँ से उस सिलोम से क्या करना, उस फ्लूइड को रीअब्जॉर्ब करना, उस फ्लूइड के अंदर जो आइंस हैं, जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं उनको रीअब्जॉर्ब करना और जो वेस्ट है उसको मॉडिफाई करना। यानी ये जो है इसका स्ट्रक्चर है, ये हमने आगे बात की कि ये जो है इसका विसरल मैस, अंदरूनी स्ट्रक्चर यानी इसका विसरल मैस है। यहाँ पर इसके सारे ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, यहाँ इसी को हम सिलोम कहते हैं, यानी इसकी बॉडी कैविटी। सो ये जो सिलोम है यहाँ पर क्या किया जाता है, फ्लूइड जो है उसको फिल्टर करके सिलोम में रिलीज़ कर दिया जाता है। जब सिलोम में रिलीज़ होता है तो यहाँ पे नेफ्रिडिया प्रेजेंट होते हैं। ये जो है सैक लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। इस सैक लाइक स्ट्रक्चर का काम होता है एब्जॉर्ब करना, जो रीअब्जॉर्ब करना आइंस को, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को रीअब्जॉर्ब करना और वेस्ट को मॉडिफाई करना। अब ये जो नेफ्रिडिया है ओपन होता है into the mantle cavity. Nephridia की ओपनिंग होती है मेंटल कैविटी के अंदर। अगर ये हम प्रीवियस अपनी डायग्राम देखें तो ये टॉर्जन के बाद ये स्ट्रक्चर है, ये गिल्स हैं, ये एनस है और एनस के साथ ही नेफ्रिडिया की ओपनिंग हो रही होती है। तो ये जो अंदर वाला स्ट्रक्चर है इसकी मेंटल कैविटी है, सॉरी ये वाला जो है इसका, इसकी मेंटल कैविटी है। ये इसका जो है इंटरनल जो है इसको हम विजरल मैस कह रहे हैं। सो नेफ्रिडिया जो है ये इसकी ओपनिंग होती है इनटू द मेंटल कैविटी। ये मेंटल कैविटी है, ये गिल्स है, ये एनस है और यहाँ पर ही साथ क्या हो रही है, ओपनिंग हो रही होती है नेफ्रिडिया की।
अब वेस्ट प्रोडक्ट, इनमें जो वेस्ट प्रोडक्ट है, इक्वेटिक गैस्ट्रोपोड की बात करें तो उनमें जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो अमोनिया है, जबकि टेरेस्ट्रियल गैस्ट्रोपोड में जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो अमोनिया नहीं बल्कि यूरिक एसिड है। अमोनिया जो है ये बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है, तो जो ये टेरेस्ट्रियल गैस्ट्रोपोड्स हैं ये क्या करते हैं, अमोनिया को लेस टॉक्सिक फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं जिसे यूरिक एसिड कहा जाता है। और इससे जो जो फेशियल होता है वो उसकी जो नेचर होती है वो थोड़ी सेमी लिक्विड होती है। और इससे क्या होती है, रीअब्जॉर्प्शन में इनके जो वाटर की रीअब्जॉर्प्शन होती है इससे इनको मदद मिलती है। नेक्स्ट है Reproduction. Reproduction में जो बहुत सारे मरीन स्नेल हैं वो डायोशियस हैं। जो मरीन स्नेल हैं वो डायोशियस हैं, यानी मेल और फीमेल जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं वो सेपरेट हैं। इनके जो गनेट्स हैं वो इनके विजरल मैस में ही प्रेजेंट्स होते हैं। जो डक्ट्स हैं वो गमेट्स को बॉडी से बाहर डिस्चार्ज कर देते हैं और डक्ट्स जो हैं वो गमेट्स को बॉडी से बाहर यानी सी के अंदर उनको रिलीज़ कर दिया जाता है। फर्टिलाइजेशन जो है सो जब डक्ट्स बॉडी से बाहर रिलीज़ होंगे हो जाएंगे गमेट से तो जो फर्टिलाइजेशन है वो भी क्या होगी, एक्सटर्नल होगी। बाद जो स्नेल है वो मोनेशियस होते हैं, यानी मोनेशियस क्या होते हैं कि जो फीमेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव आर्गन जो एक ही बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। एक ही बॉडी में मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव आर्गन प्रेजेंट होते हैं, लेकिन इनमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन नहीं होती बल्कि क्रॉस फर्टिलाइजेशन होती है। क्रॉस फर्टिलाइजेशन मतलब कि एक जो है वो गैस्ट्रोपोड मेल के तौर पर एक्ट करता है और दूसरा gastropod as a female act करता है और उनमें कॉपुलेशन होती है। फर्टिलाइजेशन जो है मोनेशियस स्पीशीज़ में वो इंटरनल होती है। ये कुछ डायग्राम है, ये हर्मेफ्रोडाइट ग्लैंड है, इनकी कुछ ओविडक्ट्स हैं, यानी ये जो स्ट्रक्चर है ये मोनेशियस स्पीशीज़ का है जिनमें मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव आर्गन जो है एक ही बॉडी में प्रेजेंट है। Mutual sperm transfer during copulation, बाज़ क्या होता है कि जो स्पर्म की ट्रांसफ़र होती है वो दोनों तरफ से होती है। और या बाज़ का क्या होता है कि एक स्नेल जो है वो मेल के तौर पर एक्ट करता है और दूसरा स्नेल जो है एज अ फीमेल एक्ट करता है और कॉपुलेशन जो है वो अक्कर होती है। इनकी जो पाइनस है उसकी फॉर्मेशन होती है बॉडी की फोल्डिंग वॉल से। जो बॉडी वॉल्स हैं बॉडी की वो उनमें फोल्डिंग होती है और पेनस की फॉर्मेशन होती है। जो पोर्शन होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट का इस ग्लैंडुलर, जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है वो ग्लैंडुलर होता है। जैसे ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है जिसमें म्यूकस ग्लैंड्स प्रेजेंट है, अल्ब्यूमन ग्लैंड है, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है, ये अल्ब्यूमन है, ये ओवी डक्ट्स है आगे और ये म्यूकस ग्लैंड्स हैं, अल्ब्यूमन ग्लैंड्स हैं। तो ये आ, क्या होता है, ग्लैंडुलर होता है जिसमें ग्लैंड्स वगैरह प्रेजेंट्स होते हैं।
इनका काम क्या होता है? इनका काम होता है म्यूकस को सिक्रीट करना या कैप्सूल को सिक्रीट करना, जो कि एग, फर्टिलाइज्ड एग होता है। तो ये म्यूकस ग्लैंड है जो क्या करते हैं, म्यूकस को सिक्रीट करते हैं, म्यूकस की रिलीज़ करते हैं। अल्ब्यूमिन ग्लैंड्स जिनका काम होता है यॉक की सिक्रीशन में और कैप्सूल शेल की सिक्रीशन में। बाद जो मोनोशियस स्पीशीज़ हैं स्नेल की वो प्रोटेंड्रिक होती हैं, यानी जिनमें मेल जो है यानी टेस्टिस जो है वो पहले मिचोर हो जाती हैं, मिचोर होने के बाद जब टेस्टी डिजनरेट हो जाती हैं देन फीमेल जो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं वो मिचोर हो जाते हैं। डेवलपमेंट, जो एग है उसको शेड किया जाता है सिंगली, या तो एग जो है अकेला जो है उसको बॉडी से बाहर रिलीज़ कर दिया जाता है, या क्लस्टर की शक्ल में, गुच्छे की शक्ल में क्या किया जाता है, एग्स को रिलीज़ किया जाता है। और फर्टिलाइजेशन जो है वो एक्सटर्नल होती है। अब जो फर्टिलाइज्ड एग है उसको डिपॉजिट किया जाता है ग्लिटनेशियस मैस में, यानी जेली लाइक, ग्लिटनेशियस मैस हम कहते हैं jelly like nature, thick jelly like substance. जो टेरेस्ट्रियल स्नेल है उनका जो एग होता है वो लार्ज होता है जिसमें बहुत ज़्यादा यॉक प्रेजेंट होती है, तो वो डिपॉजिट करते हैं ऐसे इन्वायरमेंट में जैसे फॉरेस्ट और लीफ लिटर, यानी गले सड़े जो पत्ते हैं वहाँ पर क्या करते हैं अपने एग को रिलीज़ कर देते हैं। इनका जो शेल होता है वो कैल्शियस होता है। दो तरह के लार्वा जो है वो गैस्ट्रोपोड्स में प्रोड्यूस होते हैं। फर्स्ट है ट्रोकोफोर लार्वा और सेकंड है वल्गायर लार्वा। ट्रोकोफोर लार्वा जो मरीन, जो मरीन गैस्ट्रोपोड्स हैं इनमें जो क्लीवेज होती है वो स्पाइरल होती है। सो स्पाइरल क्लीवेज होने के बाद एक फ्री स्विमिंग लार्वा की फॉर्मेशन होती है और उस फ्री स्विमिंग लार्वा को कहते हैं ट्रोकोफोर लार्वा। वल्गायर लार्वा, जो ट्रोकोफोर लार्वा है वो डेवलप हो जाता है, कन्वर्ट होता है इनटू वल्गायर लार्वा। जो वल्गायर लार्वा है ये फ्री स्विमिंग लार्वा है, लेकिन इसके पास फुट होता है, आईज होते हैं, टेंटिकल्स होते हैं और शेल भी प्रेजेंट होता है। बाज़ का क्या होता है कि ट्रोकोफोर जो लार्वा है वो प्रेजेंट, वो प्रोड्यूस नहीं होता, वल्गायर लार्वा ही बाज़ स्पीशी में प्राइमरी लार्वा के तौर पर एक्ट करता है। उनमें ट्रोकोफोर लार्वा प्रोड्यूस नहीं होता, वल्गायर लार्वा ही प्राइमरी लार्वा होता है, यानी फर्स्ट लार्वा होता है। जो टार्शन होती है वो वल्गायर स्टेज में अकर होती है। That's very important in MCQs point of view. जो टार्शन है वो वल्गायर स्टेज में अकर होती है। देन क्या होता है, ये जो लार्वा है वो सेटल्ड ऑन बैठ जाता है और इसमें मेटामॉर्फोसिस होने के बाद ये अडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है।